हेलो जी, क्या हाल चाल है? प्रोसेस मैंने आपको दिखा देना है पूरा। और ये देखो, ये है ग्लो। देखो, बहुत इजी सी चीजें हैं। आज हम देखने वाले हैं क्लियर स्किन कैसे की जाए। और मजे की बात ये है कि इस सीजन के लिए, यानी त्योहारों के सीजन के लिए ये परफेक्ट वीडियो है। इसमें ओवरऑल बॉडी का ट्रीटमेंट भी होगा, स्किन भी एकदम glowing होगी और शरीर से विषैले तत्व भी निकलेंगे। हम क्या करते हैं, फेस पैक लगाते हैं, बाहर बाहर से त्वचा को क्लीन करते हैं। आज के इस वीडियो में हम इंटरनली भी बॉडी को क्लीन करने वाले हैं। बहुत अच्छा सा एक मेथड बताऊंगी मैं आपको और आपने ये ट्राई जरूर करना है। ट्राई करेंगे तब आप पक्का मुझे आके बोलेंगे कि भाई रिजल्ट तो गजब के मिले हैं। चलिए देखते हैं वीडियो।
तो यहाँ करेंगे हम अपने स्टेप्स की तैयारी। मैंने आज हेयर ऑयल लगाया है, हेयर ऑयल बहुत अच्छा बनाया, आपके लिए बहुत जल्द वीडियो मिलेगा। तो पहला स्टेप है जी हमारा, सबसे पहले हमने एक गर्म पानी लेना है एक बर्तन में, उसमें हमने डिप करके रख देना है टावल। ये है हमारा अगला स्टेप। इसके लिए हमने एक चम्मच अरंडी का तेल यानी कैस्टर ऑयल और चार चम्मच लेना है हमने नारियल का तेल, मिक्स कर लिया है हमने। करना क्या है मैं बताती हूँ। अच्छा, जो टावल डिप किया था वो गर्म हो गया होगा, उससे आपने अपने चेहरे को अच्छे से मतलब मसाज करते करते टावल से क्लीन करना है कि पोर्स खुल जाए, डस्ट पोल्यूशन हट जाए। बेशक आपने अपना चेहरा face wash से या किसी और चीज़ से क्लीन किया तब भी ये स्टेप करना ज़रूरी है हर टाइप की त्वचा के लिए। अब ये कैस्टर ऑयल और जो नारियल का तेल हमने मिलाया था उसमें से चार चम्मच आपने मुंह में रख लेना है और एक चम्मच नारियल नारियल का तेल और कैस्टर ऑयल जो मिक्स किया था वो एक चम्मच वो मिश्रण आपने बचा लेना है, ठीक है। अब हम मुंह में उसको रखेंगे और कुरला कुरला जैसा करते रहिए। अब आपने प्रिपेयर कर लेना है अपना अगला स्टेप। उसके लिए आपने क्या करना है, बेसन लेना है या मसूर दाल का आटा ले लो या नॉर्मल आटा ले लो, दही में मिक्स करके उसको थोड़ी देर भिगो के आपने रख देना है, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि मुंह में आपके वो जो ऑयल है उसको मुंह में रहने दीजिए और जो बचा हुआ एक चम्मच तेल है उससे आपने अपने पूरे चेहरे पे मसाज करते रहना है। ये प्रोसीजर कम से कम 12 से 13 मिनट का होना चाहिए। 12 से 13 मिनट वो जो मुंह में रखा हुआ ऑयल है उसको कुरले जैसे, कुरला जैसे करते हैं ना, इधर उधर इधर उधर आप राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट ऊपर नीचे सारे मुंह में इस तरह से घुमाते रहिए। थक जाएंगे आप, कोई बात नहीं, मुंह में रखिए, रुक जाइए, आपको राइट लेफ्ट ऊपर नीचे ऐसे करने की आवश्यकता नहीं है।
थोड़ी देर कीजिए क्योंकि थक जाते हैं। एक्चुअली में इतनी देर कंटिन्यूसली होता नहीं है, कहने की बात है कि पंद्रह मिनट ऐसे करते रहो। बट बिलीव मी मैं अभी एवरी डे करने लग गई हूँ तो ये डिफ़िकल्ट है। अब मैं मतलब कंटिन्यूसली कर रही हूँ तो मेरे से पाँच मिनट होता है लगातार, उससे ज़्यादा नहीं होता है। अच्छा इससे ना फाइन लाइंस और जो डार्क सर्कल मेरे काफ़ी कम हुए हैं मतलब ये प्रोसेस करने से मैं यही करती हूँ। तो ऑयल की मसाज हो गई है, ये हम स्टिल जो तेल है वो मुँह में ही है। तेल की मसाज भी मैंने ज़्यादा की है क्योंकि मेरा जो त्वचा है वो ज़रूरत से ज़्यादा ही कुछ ड्राई है एक्चुअली ठीक है? अच्छा अभी आपने क्या करना है? अभी आपने थक गए होंगे, जैसे मैं थक गई थी। आपने वही टावल लेना है जो गर्म पानी में डिप किया हुआ है। मुँह में तेल वैसे ही रखना है और थोड़ा सा आ, मतलब प्रेशर देके आपने ये पूरा तेल अपने चेहरे से क्लीन कर देना है। जितने तेल की आवश्यकता आपकी स्किन को है उतना उसने ऑब्जर्व कर लिया है। एक्स्ट्रा एक्सेस जो ऑयल है वो सारा इस टावल से निकल जाएगा दोस्तों ठीक है? अच्छा कोशिश करें कि आप ना थोड़ा सा ब्रीद प्रॉपरली करें ये करते हुए। कुछ लोगों को ना ऐसे सांस जैसा फूलने लगता है, जैसे मैंने शुरू में किया था तो मुझे ऐसा लगता था कि यार मैं पी ना जाऊँ कहीं ये तेल। वैसे देखो, पीने में भी तेल कोई बुरी चीज़ नहीं है ये, बट नहीं पियेंगे क्योंकि डिटॉक्स हो रही है वो उससे आपकी बॉडी है। तो अभी ये जो हमने पैक बना के रखा था उसको आपने मसाज करनी है पहले, हाँ। दो से पाँच मिनट आप मसाज कीजिए, मतलब जितनी देर आप कर सकते हैं ना उतनी देर आपने मसाज करनी है। उसके बाद दो से पाँच मिनट इसको लगा रहने दीजिए, मतलब ज़्यादा देर नहीं बोल रही हूँ, दो मिनट भी लगा रहने देंगे ना तो भी सफिशिएंट हो जाएगा। अच्छा, मैंने इसको ना मुंह में रख के और पैक लगा के थोड़ी देर ना मैंने वॉक शुरू कर दी थी क्योंकि टाइम ही पास नहीं हो रहा था मेरा। तो मैंने इस तरह से थोड़ा बीच बीच में ऐसे ऐसे कर रही थी, बट ड्राई नहीं हुआ था पूरा। फिर फाइनली वॉक भी हो गई मेरी, फेस पैक भी थोड़ा स्टेबल हो गया चेहरे पे, और जो मुंह के अंदर जो तेल रखा हुआ था उससे भी बॉडी काफ़ी डिटॉक्स जैसा फील आ रहा था मुझे। बट ऐसा लग रहा था कि जैसे जैसे मैं कुरला कर जैसा कर रही हूँ ना वो थिक सा हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ हम जाते हैं वॉशरूम में और चेक करते हैं कि हमारा फेस पैक जो है वो कितना ड्राई हुआ है, कैसा लग रहा है, ठीक है। उसके बाद हमने इसका कुरला कर दिया, तो ये ना एकदम मतलब थोड़ा लाइट येलोइश और वाइटिश कलर का जो ये तेल बन जाता है। उसके बाद हमने पूरे चेहरे पे सर्कुलर मोशन में फिर से पानी से गीला करके मसाज की, और इस टावल से पानी अभी भी गर्म है क्योंकि काफ़ी गर्म था वो, पूरे चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लिया है। आप बिलीव नहीं करेंगे, आप बहुत फ्रेश भी लगेंगे और आपको ऐसा लगेगा कि एक्चुअल में डिटॉक्स हो रही है आपकी बॉडी। आपको स्किन भी फ्रेश लगेगी, क्लियर भी लगेगी। अच्छा, इसको ना आप रोज कर सकते हैं अगर ऑयल वाला स्टेप और ये गर्म पानी से ये कपड़े से क्लीन कर सकते हैं। तो मैं बता रही हूँ कि मेरे डार्क सर्कल में बहुत इम्प्रूवमेंट मुझे दिख रहा है। मतलब मुझे अभी पंद्रह दिन हुए हैं ये करते हुए, बट बिलीव मी इतना इफ़ेक्ट कभी नहीं देखा था मैंने। बट आप देखिए आपके सामने है, ग्लो भी अच्छा है और डार्क सर्कल भी आपको दिख रहे होंगे कि काफ़ी इम्प्रूव है। आपने ये हफ्ते में एक बार तो लाजमी करना है।
तो कैसा लगा वीडियो, कैसा लगा ग्लो, कैसा लगा प्रोसीजर? दोस्तों मैंने कोशिश की है आपके लिए छोटे से वीडियो में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देने की, और मैं आगे भी ऐसी कोशिश जारी रहूंगी। बस आप वीडियो को फटाफट से लाइक जरूर कर दीजिए और अपने प्यारों यारों और रिश्तेदारों के साथ शेयर भी किया करो, तभी तो मजा आता है जब सब मिल बांट के एकदम अच्छे से वीडियो देखते हैं और फिर डिस्कस भी करते हैं। और डिस्कस पर इस बार हम कमेंट सेक्शन में करेंगे। चलिए जी, बहुत जल्द मिलेंगे। Bye bye.